स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज हम Jcert Class 8 सामाजिक एवं राजनीतिक व्यवस्था के Chapter 7 सामाजिक समस्याएं के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से प्रश्न हैं और उसके उत्तर क्या होंगे। इसमें पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जिसमें पहला प्रश्न है, मानव एक खाली स्थान प्राणी है। इसका उत्तर है सामाजिक। मानव एक सामाजिक प्राणी है। अगला प्रश्न है, व्यक्ति और समाज का खाली स्थान संबंध है। इसका उत्तर है अन्योन्याश्रय। व्यक्ति और समाज का अन्योन्याश्रय संबंध है। अगला प्रश्न है, बाल विवाह सामाजिक खाली स्थान है। इसका उत्तर है कुरीति। बाल विवाह सामाजिक कुरीति है। अगला प्रश्न है, कानूनन लड़के और लड़कियों के विवाह की आयु क्रमशः खाली स्थान वर्ष है। इसका उत्तर है इक्कीस एवं अठारह। कानूनन लड़के और लड़कियों के विवाह की आयु क्रमशः इक्कीस एवं अठारह वर्ष है। अगला प्रश्न है, संविधान के अनुसार खाली स्थान से कम उम्र के बच्चों से बाल मजदूरी कराना दंडनीय है। इसका उत्तर है चौदह। संविधान के अनुसार चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों से बाल मजदूरी कराना दंडनीय है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जिसमें पहला प्रश्न है, बाल विवाह अधिनियम दो हज़ार छह में क्या प्रावधान है? इसका उत्तर है, बाल विवाह की रोकथाम के लिए बाल विवाह अधिनियम दो हज़ार छह में निम्नलिखित प्रावधान किए गए हैं। पहला, बाल विवाह उसे कहते हैं जब लड़के एवं लड़की का विवाह क्रमशः इक्कीस एवं अठारह वर्ष से कम उम्र में करा दिया जाए। दूसरा, अगर कोई व्यक्ति जिसकी आयु इक्कीस वर्ष से कम है और वह किसी अठारह वर्ष से कम उम्र की लड़की से विवाह करता है तो इसे कानूनन अपराध माना जाएगा। ऐसा घटना होने पर ऐसे व्यक्ति के विरुद्ध पुलिस में प्राथमिकी दर्ज कराई जा सकती है। अगर लड़की के माता पिता या अभिभावक ऐसे विवाह की अनुमति देते हैं अथवा विवाह के संयोजन में सहायता प्रदान करते हैं या विवाह को रोकने में असफल होते हैं तो वे भी दंड के भागीदारी होंगे। अगर कोई पुरोहित ऐसा विवाह संपन्न करवाता है तो वह भी दंड का भागीदार होगा। बाल विवाह को रोकने के लिए कोई भी व्यक्ति प्रथम दर्जे के जिला न्यायाधीश के पास याचिका दायर कर सकता है। झारखंड में प्रखंड विकास पदाधिकारी को बाल विवाह निवारण अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है तथा ऐसे मामलों की शिकायत उनसे भी की जा सकती है। बाल विवाह से पीड़ित व्यक्ति पारिवारिक या जिला न्यायालय से ऐसे विवाह को अमान्य घोषित करवा सकता है। अगला प्रश्न है, नशाखोरी के दुष्प्रभावों को लिखिए। इसका उत्तर है, नशाखोरी के निम्नलिखित दुष्प्रभाव हैं। पहला, एकाग्रता में कमी। दूसरा, स्मरण शक्ति में कमी। तीसरा, स्वयं पर नियंत्रण कम होना, स्वच्छता में कमी, शरीर का वजन कम होना, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं, अपराधी प्रवृत्ति का जन्म।
अगला प्रश्न है, मानव तस्करी के क्या क्या तरीके हैं? इसका उत्तर है, निम्नलिखित तरीकों से मानव तस्करी को अंजाम दिया जाता है। पहला, प्रलोभन देकर, धमकी द्वारा, जबरन बल प्रयोग करके, अपहरण करके और धोखे से। अगला प्रश्न, बाल श्रम क्या है? इसका उत्तर है, अगर व्यवसायिक उद्देश्य से किए जा रहे किसी कार्य के लिए चौदह साल से कम उम्र के बच्चे को नियुक्त किया जाता है तो वह बाल श्रम कहलाता है। अगला प्रश्न है, बाल विवाह को कानूनन अपराध माना गया है, क्या आप भी इसे एक अपराध मानते हैं? अपने उत्तर के पक्ष में कारण दीजिए। इसका उत्तर है, बाल विवाह को कानूनन अपराध माना गया है और मैं भी इसे अपराध मानता हूँ, क्योंकि बाल विवाह बच्चों के अधिकारों का अतिक्रमण करता है, जिससे उन पर हिंसा, शोषण तथा यौन शोषण का खतरा बना रहता है। बाल विवाह लड़कियों और लड़कों दोनों पर असर डालता है, लेकिन इसका प्रभाव लड़कियों पर अधिक पड़ता है। किसी लड़की या लड़के की शादी 18 वर्ष की कम उम्र से होने पहले होना बाल विवाह कहलाता है। बाल विवाह में औपचारिक विवाह तथा अनौपचारिक संबंध भी आते हैं, जहां 18 साल से कम उम्र के बच्चे शादीशुदा जोड़े की तरह रहते हैं। बाल विवाह बचपन खत्म कर देता है। बाल विवाह बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य और संरक्षण पर नकारात्मक प्रभाव प्रभाव डालता है। बाल विवाह का सीधा असर न केवल बच्चों पर बल्कि उनके परिवार और समुदाय पर भी होता है। अगला प्रश्न, मानव तस्करी मानवता के विरुद्ध अपराध है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। इसका उत्तर है, मानव तस्करी एक एक प्रकार का अपराध है जिसमें किसी मानव को खरीदा और बेचा जाता है। खरीदे जाने के बाद उसका इस्तेमाल मुफ्त में आजीवन मजदूरी कराने, उनके शरीर के अंगों को बेचने एवं अन्य लाभ प्राप्ति हेतु किया जाता है। इनमें इंसानों को मुख्य रूप से औरतों और बच्चों को खरीदा और बेचा जाता है। मानव तस्करी को मानवता के विरुद्ध अपराध के रूप में माना जाता है क्योंकि इससे पीड़ित अपने अधिकारों से वंचित हो जाता है। अगला प्रश्न है, बाल श्रम को दूर करने के लिए कोई तीन सुझाव दीजिए। इसका उत्तर है, बाल श्रम को रोकने के निम्नलिखित उपाय हैं। पहला, बाल श्रम को रोकने के लिए सबसे पहले गरीबी को कम करना पड़ेगा, क्योंकि बाल मजदूरी का दूसरा मुख्य कारण गरीबी है। इसलिए बाल मजदूरी रोकने के लिए सबसे पहले गरीबी को मिटाना होगा, जिससे गरीब आदमी अपने बच्चों को मजदूरी करने नहीं भेजेगा। बाल श्रम को रोकने का दूसरा उपाय है शिक्षा का प्रसार प्रचार, क्योंकि अशिक्षित व्यक्ति बाल मजदूरी को नहीं समझता है। शिक्षा का प्रचार होगा तो बाल मजदूरी पर रोक लगेगी तथा लोग बाल श्रम के प्रति जागरूक होंगे। बाल श्रम को रोकने का तीसरा उपाय है बड़ा कड़ा कानून, जिसे सस्ती मजदूरी के चक्कर में बच्चों से काम करवाने वाले दुकानदारों, मिल मालिकों को कड़ी सजा हो हो सके, जिससे वह बाल मजदूर को अपने यहाँ काम नहीं करवा सके। आपको वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट में जरूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।